Assalamu alaikum students, how are you? I hope you are fine. Today we are going to read Kingdom English. Kingdom English में कल हमने आपको preposition यानी positions की हमने आपको जो है वो कॉन्सेप्ट क्लियर किया था कि पोजीशंस क्या होती हैं। पोजीशंस मीन यानी आप खड़े हैं, stand and sit, in and out, under, ऐसे करके सारी जो हैं इनको बोलते हैं prepositions। आज उन्होंने हमें prepositions की जो है एक्टिविटी दी है। एक्टिविटी है fill in the blanks with the correct preposition. वो कह रहे हैं कि जो ये करेक्ट पोजीशंस में है ना, इनकी आप जो है वो फिलिंग the blanks में लिखें कि ये कहाँ पर है, इन है, आउट है, अंडर है, ऑन है, नियर है, फार है, क्या कर रहे हैं ये, तो ये इनकी पोजीशंस यहाँ पर राइट करें। अब ये आप जो अंडा देख रहे हैं वो बास्केट के कहाँ है, इन है। बास्केट के कहाँ है, इन है। कहाँ है बास्केट के, इन यानी अंदर है, बास्केट के अंदर पड़ा हुआ है ना, तो यहाँ पर क्या आएगा, the egg is in the basket, यानी in, in the basket, the egg is in the basket, यानी वो बास्केट के अंदर है। The egg is in the basket, egg जो है, अंडा जो है बास्केट के अंदर है। अब ये बिल्ली को देखें कि ये टेबल के नीचे बैठी हुई है। टेबल के नीचे बैठी हुई पोजीशन को हम क्या कहते हैं, अंडर। क्या कहते हैं, अंडर। क्या कहते हैं, under. The cat is under the table. नीचे यानी नीचे की english क्या है, अंडर। अ न ड अ र, अंडर, ठीक है जी, under. The cat is under the table. Cat जो है वो टेबल के नीचे बैठी हुई है। अच्छा जी, उसके बाद जो थर्ड वन है, ये जो रैबिट है ये कहाँ बैठा हुआ है, सोफे के ऊपर। तो ऊपर के लिए हम क्या english यूज करते हैं, ऑन। क्या यूज करते हैं, on. The rabbit is on the bed. चलें जी, ये बेड है, okay ji. The rabbit is on the bed, वो कहाँ पर है, ऑन, यानी ऊपर बैठा हुआ है तो ऑन है। The rabbit is on the bed. अब ये स्पैरो जो है वो फार है, दूर बैठी हुई है कि पास बैठी हुई है, पास है, तो पास की english क्या है, near. The sparrow is near, near the tree, ठीक है जी, नियर, नियर है, पास है। पास की english जो है वो नियर है। अब the sparrow is near the tree. अब सबसे पहले क्या था, ये अंडा जो था वो बास्केट के अंदर था, जो अंडा जो था वो बास्केट के अंदर था, तो हमने इसको क्या लिखा, बास्केट अंदर की जो होती है इन, वो होती है english, क्या होती है, in. The egg is in the basket, the egg is in the basket. Basket के अंदर जो है अंडा जो है बास्केट के अंदर है।
बिल्ली जो है वो टेबल के नीचे बैठी हुई है, तो नीचे की english है under. The cat is under the table, the cat is under the table, नीचे बैठी हुई है। अब ये रैबिट जो है वो बेड के ऊपर है, तो ऊपर की english है on. The rabbit is on the bed, the rabbit is the rabbit is on the bed, यानी ऊपर बैठी हुई रैबिट जो है वो ऊपर बेड के ऊपर बैठा हुआ है। अब ये स्पैरो जो है वो नियर है, यानी करीब है, वो दरख्त के करीब है, तो करीब की english है near. The sparrow is near the tree, the sparrow is near the tree. अब लास्ट वन हमारा रह गया, the lion is क्या है, वो बाहर है, डेन होता है गार, डेन के बाहर है कि अंदर है, तो वो बाहर है, इसका मतलब है आउट आएगा यहाँ पर। बाहर की english होती है आउट, क्या होती है? आउट। जैसे कि मैंने आपको बताया अगर आप घर के अंदर हैं तो इन है, अगर आप घर के बाहर हैं तो आउट है। The lion is out the den, the lion is out the den, the lion is out the den, यानी वो गार से बाहर है, शेर जो है वो गार से बाहर है। एक दफा दोबारा हम आपको पढ़ा देते हैं। The egg is in the basket, ये अंडा बास्केट के अंदर है, इसलिए उन्होंने कहा है the egg is in the basket. The cat is under the table, बिल्ली जो है टेबल के नीचे है, इसीलिए उन्होंने आपको जो है वो बताया है the cat is under the table. और ये जो है रैबिट बेड के ऊपर बैठा हुआ है, the rabbit is on the bed, इसकी पोजीशन क्या है? On. The sparrow is near the tree, जो स्पैरो है वो दरख्त के करीब है, इसकी पोजीशन क्या है? Near. The lion is out the den, यानी गार के बाहर है, आउट है वो, तो इसकी इसकी पोजीशन क्या है? आउट। एग की पोजीशन क्या है? इन। कैट की पोजीशन क्या है? अंडर। ऑन की रैबिट की पोजीशन क्या है? ऑन। स्पैरो की पोजीशन क्या है? नियर। और जो है लायन उसकी पोजीशन क्या है? आउट। जी जी स्टूडेंट्स, आपको इन पोजीशंस के बारे में हमने एक्टिविटी भी करवा दी है पेज नंबर सेवेंटी टू पर। तो जो है आपने इनको प्रॉपर याद करना है कि प्रेपोजिशन मींस पोजीशंस, यानी आप जो भी काम कर रहे होते हैं वो क्या होती हैं? प्रेपोजिशंस होती हैं, यानी आपकी हर पोजीशन को प्रेपोजिशन कहा जाता है और वही हमारे सेंटेंसेस में यूज होती हैं। अल्लाह हाफिज।
video पसंद आई तो लाइक करें, अपनी राय कमेंट करें। ऐसे ही मजीद वीडियोस के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाएं ताकि आपको हर video का नोटिफिकेशन मिलता रहे।